जय हिंद दोस्तों। तो दोस्तों आज के वीडियो में मेरा मुद्दा होने वाला है आरक्षण। आरक्षण की बात करें तो इसको ये रिजर्वेशन भी आप कह सकते हो, और रिजर्वेशन जो है इस वीडियो का टॉपिक रहेगा। इस वीडियो को मैं आपको बता दूं मैंने रिजर्वेशन या आरक्षण के मुद्दे को ही क्यों चूज़ किया। अ, तो मैं आपको बता दूं इसके पीछे कारण ये है कि यूट्यूब पे जो है यदि आप सर्च करोगे कि रिजर्वेशन, तो आपको रिजर्वेशन सही और गलत को बताने वाले तो कई सारे वीडियो मिल जाएंगे, बट उसके कोई लीगल प्रोविजंस यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस या जजमेंट की बात करी जाए तो ये वीडियो शायद आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो इसी की गंभीरता को मैं समझते हुए इस वीडियो को लेकर आया हूँ। इस वीडियो में मैं बहुत ही जो है डीप में बात करूँगा constitutional provisions, judgments and different types of जितने भी जो है आर्टिकल्स हैं उससे रिलेटेड उन पर बात करूँगा, और जितनी भी अंडरस्टैंडिंग एक रिजर्वेशन के वीडियो को समझने के लिए होनी चाहिए, जितने भी प्रावधान उनसे रिलेटेड होने चाहिए उनकी मैं बात करूंगा। ये वीडियो इंग्लिश और हिंदी दोनों भाषाओं में रहेगा। तो चलिए इस वीडियो को बिना किसी बकवास के स्टार्ट कर लेते हैं। तो इस वीडियो की यदि बात की जाए तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि रिजर्वेशन आखिर ज़रूरी है या नहीं है। तो मैं इसके बारे में डिटेल में बात नहीं करूंगा क्योंकि इस पे जो है यूट्यूब पे कई सारे वीडियो हैं जो कि इसको अच्छे से एक्सप्लेन कर देंगे, तो मैं इस पे बकवास करने की नहीं कोशिश करूंगा। लेकिन मैं थोड़ा सा ब्रीफ में मैं आपको बता दूं कि रिजर्वेशन क्या ज़रूरी है या नहीं है। तो इस पे देखिए बहुत सारी डिबेट है, तमाम तरीके के लोगों के बीच में डिबेट रहती है कि रिजर्वेशन नहीं होना चाहिए, कोई कहता है रिजर्वेशन होना चाहिए। जो कहता है कि रिजर्वेशन नहीं होना चाहिए उसके तर्क ये रहते हैं कि हर व्यक्ति जो है, हर जो शख्स है इस दुनिया का वो इक्वली पैदा हुआ था, इक्वली जन्म लिया था, तो सबके अंदर स-, एक ही तरीके की संभावनाएं हैं, तो जिसकी बस की हो वो नौकरी निकाल ले, जिसकी बस की नहीं है वो नौकरी ना निकाले। तो ऐसा जो है जो, अ, लोग रिजर्वेशन के अगेंस्ट रहते हैं वो ऐसा कहते हैं। लेकिन मेरा ऐसा मानना है और बहुत सारे लोगों का इसके विपक्ष में मानना ये है कि जैसे मान लीजिए एक व्यक्ति जो गरीब परिवार में पैदा हुआ है उसके पास उतनी सारी सुविधाएं नहीं होती हैं, तो वो अच्छे स्कूलों में पढ़ नहीं पाया है, तो इसलिए रिजर्वेशन उसके लिए होना चाहिए। क्योंकि आप जैसे मान लीजिए फुटबॉल जब खेलते हो तो किसी एक व्यक्ति के लिए आप जो है फुटबॉल का जो गोल पोस्ट होता है उसको ऊपर कर दीजिए और किसी के लिए नीचे कर दीजिए, तो आप पाओगे। या फिर मान लीजिए किसी खिलाड़ी की जो हाइट है, जो ऊपर, अ, बड़ी हाइट का है उसके लिए ज़्यादा एडवांटेज रहेगा फुटबॉल में, जबकि जो छोटो, छोटी हाइट का है उसको एडवांटेज कम मिलेगा। तो ये मुकाबला बराबरी का कहाँ हुआ? ये जो है एक अगेंस्ट तर्क दिया जाता है रिजर्वेशन के पक्ष में, यानी कि मुकाबला तो बराबरी का कराओ, यानी कि जो नौकरियां हैं उनमें यदि रिजर्वेशन रखोगे तो मुकाबला बराबरी का कैसे होगा? यदि आप जो है रिजर्वेशन नहीं दोगे उस व्यक्ति को जो, जो है नीचे तबके से आया है और जिसने जो है जिसको जा-, सारी सुविधाएं नहीं मिली आज तक, तो मुकाबला बराबरी का कहाँ हुआ? यानी कि मुकाबले पे बरा-, मु-, बराबरी पे मुकाबला को लाने के लिए हमें रिजर्वेशन देना पड़ेगा। वहीं पे कुछ लोग बात करते हैं कि रिजर्वेशन हम क्यों दें, क्योंकि हमारे जो पूर्वजों ने था उन्होंने विभेद किया, <clears throat> उन्होंने जो है डिस्क्रिमिनेशन सं-, समाज में किया, लेकिन आ, हमारी उसमें क्या गलती है, हम जो है ये डिस्क्रिमिनेशन का बोझ क्यों ढोएं और हम रिजर्वेशन क्यों दें, हम अपने पदों को क्यों किसी दूसरे जाति समुदाय को दें। तो इसके पीछे तर्क ये निकल के आता है कि जैसे मान लीजिए आप जब प्रॉपर्टी की बात होती है तो, तो जो है आप अपने पूर्वजों की प्रॉपर्टी लेने के जिम्मेदार होते हो, बट उनके द्वारा किए गए गलत कृत्यों के बारे में आप उसकी जिम्मेदारी लेने को तैयार क्यों नहीं होते हो। तो फिर इस बात पर जो है आप फंस जाते हो कि आप प्रॉपर्टी लेने के लिए पूर्वजों की, उसके लिए तो आप लेना तैयार हो कि हाँ प्रॉपर्टी हमें चाहिए, बट जब आप उनके बुरे कृत्यों की जो उन्होंने डिस्क्रिमिनेशन समाज के साथ किया उसके लिए आप जिम्मेदार नहीं हो, तो उनके लिए भी ये तर्क आता है। तो मेरी यहीं पे जो है बहस खत्म हुई और मैंने आपको बता दिया कि रिजर्वेशन जो है वो ज़रूरी है या नहीं है, बाकी मानना ना मानना आपका है। बट मैं यहाँ पे वीडियो का मेरा टॉपिक ये नहीं है कि रिजर्वेशन अच्छा है कि बुरा है, मैंने सिर्फ ऐसे ही छोटी सी ब्रीफ इंट्रोडक्शन करवाई। अब बात कर लेते हैं कि इसके क्या कानूनी प्रावधान है, इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे इस वीडियो में, जो शायद अभी तक आपने यूट्यूब के वीडियो में नहीं देखी होगी। तो इस वीडियो को मैं स्टार्ट करूँ उससे पहले बात कर लेते हैं सोशल जस्टिस क्या होता है, यानी कि सामाजिक न्याय क्या होता है। तो हमारा टॉपिक है सोशल जस्टिस। तो सोशल जस्टिस समझना इतना आसान नहीं जितना आप समझते हो कि बस न्याय, न्याय का मतलब न्याय नहीं होता है, ये सबसे पहले आप समझ लीजिए। जस्टिस, सोशल जस्टिस, जैसे मान लीजिए मार्कर है मेरा, अब आपसे मैं पूछूं कि ये मार्कर किस व्यक्ति को आपको देना चाहिए, जिस व्यक्ति ने मार्कर बनाया है, या जिस व्यक्ति को मार्कर इसे यूज करना आता है, या जिस व्यक्ति ने इस मार्कर को बनाने के लिए पैसे दिए हैं। तो आप कहोगे ये कैसा सा क्वेश्चन है, मतलब सीधी बात है। अब आप में से बहुत से लोग कहेंगे सीधी बात है कि जो मार्कर चलाना जानता हो उसको ये मार्कर मिलना चाहिए, बट उसका क्या जिसने पैसे लगाए हैं, बट उसका क्या जिसका ये मार्कर जो है है। तो ये तमाम तरीके के, इसीलिए मैं आपसे कहता हूँ जस्टिस, न्याय एक बहुत ही डायलेमा टाइप का सब्जेक्ट है और न्याय करना सबकी बस की नहीं होती। इसके लिए तमाम तरीके के पैरामीटर्स आपके माइंड में चल, चलते रहने चाहिए। तो सोशल जस्टिस की बात की जाए तो हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अगर अंदर आप देखोगे तो जस्टिस का मतलब होता है in terms of distribution of wealth, यानी कि धन का जो है बराबर तरीके से बंटवारा समाज में किया जाए। अपॉर्चुनिटी यानी कि जितनी भी जो है अवसर होते हैं उन सबको जो है डिस्ट्रीब्यूट समाज में बराबर तरीके से किया जाए। प्रिविलेज, प्रिविलेज का मतलब होता है कुछ एक्सेप्शनल और स्पेशल राइट्स, मतलब सबको जो है एक तरीके के विशेषाधिकार जो है सबको प्राप्त हो, ऐसा ना हो किसी एक वर्ग विशेष को ज़्यादा प्राप्त हो गया किसी वर्ग विशेष को नहीं प्राप्त हुए, मतलब सबके बीच जो है इक्वलिटी की भावना लानी चाहिए। और ये हमारे सोसाइटी में जो है वेल्थ हो, चाहे अपॉर्चुनिटी हो, चाहे प्रिविलेज हो, वेल्थ का मतलब है धन, अपॉर्चुनिटी का मतलब है अवसर और प्रिविलेज का मतलब है विशेषाधिकार। हमारे संसार समाज में जो है सभी को बराबर मात्रा में मिले और इसका निर्धारण करने वाली साइंस को ही हम जो है सोशल जस्टिस कहते हैं, यानी कि सामाजिक न्याय। बट ये बहुत ही डिफिकल्ट प्रक्रिया है और इसके यदि बात की जाए तो सोशल जस्टिस आखिर किया कैसे जाता है, तो सोशल जस्टिस की अगर बात की जाए तो हमारे समाज में जो है सोशल जस्टिस करने के लिए वैसे तो बहुत सारे समुदाय हैं, OBC, SC, ST और GENERAL वगैरह, बट उनमें से जो निचला तबका है उसके लिए कैसे सोशल जस्टिस किया जाए। आप कहोगे सर आर्टिकल नंबर 14 में equality before the law and equal protection of laws जो है बात कही गई है, यानी कि हमारे समाज में जो है सबको जो है इक्वल नज़रों से ट्रीट करना चाहिए, तो हम किसी एक वर्ग विशेष को ज़्यादा राइट्स क्यों दे दें, जैसे SC और ST और OBC को ज़्यादा राइट्स मिलते हैं, ऐसा क्यों किया जाए। तो इसके पीछे यदि आप चलोगे तो सर तो हम आपके जो है आर्टिकल नंबर 46 में ये कहा जाता है कि हम जो है समाज में डिस्क्रिमिनेशन जो पास्ट में हो चुका है उसको ख़त्म करने के लिए हम भविष्य में जो है अगर कोई सरकार किसी निचले तबके को जो सोशली एंड एजुकेशनली वीक है, मतलब जिसको जो है आज तक समाज में जो है सामाजिक रूप से और शिक्षा के स्तर पे अगर उसका उद्धार नहीं हो पाया है, यानी कि ऊपर वो नहीं पहुंच पाया है और कमज़ोर है, तो उसको जो है हम कुछ स्पेशल राइट्स देंगे जिसको हम रिजर्वेशन कहते हैं। और ये सोशल जस्टिस करने का जो तरीका है वो आता है अफर्मेटिव एक्शन के द्वारा। ये अफर्मेटिव एक्शन क्या होता है, हो सकता है आपने पहली बार ये नाम सुना हो, अफर्मेटिव एक्शन। अफर्मेटिव का एक्शन का मतलब होता है धनात्मक कार्य, यानी कि सोशल जस्टिस करने के लिए आप जो है आपको कहीं ना कहीं कानून में छेड़छाड़ करनी पड़ेगी। मतलब आप जो है ये नहीं कह सकते हो कि सभी व्यक्तियों को इक्वल ट्रीट कीजिए, नहीं, यदि आपको रिजर्वेशन करना है तो इक्वल ट्रीटमेंट हो ही नहीं सकता, आपको कुछ राइट्स स्पेशल देने पड़ेंगे SC, ST या OBC या EWS वगैरह कैटेगरी को। तो जब अफर्मेटिव एक्शन की बात आती है तो सबसे पहले ये कॉन्सेप्ट आया कहाँ से, तो मैं आपको बता दूं सबसे पहले अफर्मेटिव एक्शन का कॉन्सेप्ट जो है वो आया था अमेरिका से। अमेरिका में एक अमेरिकी राष्ट्रपति हुए थे प्रेसिडेंट लिंडन जॉनसन। इन लिंडन जॉनसन ने जो है पहली बार अफर्मेटिव एक्शन का जो कार्यक्रम है वो ब्लैक लोगों के लिए स्टार्ट किया था। मतलब अमेरिका में अगर आपको पता हो तो ब्लैक वर्सेज वाइट चलता है, जैसे यहाँ पे SC, ST, OBC और GENERAL वगैरह ये सब दुनिया का चलता रहता है। तो जो लिंडन जॉनसन थे उन्होंने पहली बार अफर्मेटिव एक्शन की पॉलिसी अमेरिका में इंप्लीमेंट करने की कोशिश की थी। और जब अफर्मेटिव एक्शन को इम्प्लीमेंट किया जाता है तो उसके लिए प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट दिया जाता है। प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट, जी हाँ, अफर्मेटिव एक्शन में जो है आप प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट देते हो किसी विशेष सोशल ग्रुप को, चाहे वो SC हो, चाहे ST हो, चाहे OBC हो, चाहे EWS हो, प्रेफरेंस देते हो। अब प्रेफरेंस देने का तरीका क्या होता है, मतलब आप क्या करोगे कि कुछ जो कैटेगरी हैं, जैसे मान लीजिए कुछ सोशल ग्रुप हैं SC, ST, OBC वगैरह, उनको आप क्या करोगे, कुछ स्किल्स प्रदान करोगे। मतलब उन्हीं विशेष ग्रुप को जो है आप स्किल्स प्रदान करोगे ताकि उनके पास स्किल्स आएँ, और स्किल्स के बाद जो है आपको आप वो जो है एक सशक्त <coughs> सशक्त व्यक्ति बन पाएंगे और जिसके बाद वो जो है नौकरी पा सकते हैं। ये तो हो गया वीकर तरीका, मतलब कमज़ोर तरीका जो जो है ज़्यादा वर्क करता नहीं। सरकारें कहाँ कोई स्किल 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 इंडिया चलाया तो जाता है बट उसको कुछ होता नहीं है। अब एक स्ट्रॉन्ग वर्जन इसका क्या है अफर्मेटिव एक्शन का, तो अफर्मेटिव एक्शन का प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट का, अगर प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट का मतलब है किसी वर्ग विशेष को विशेष दर्जा दे देना। जैसे मान लीजिए <clears throat> सबसे पहले मैं आपको प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट जो है क्लेरिफाई कर देता हूँ। <clears throat> प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट का मतलब ये है कि जैसे मान लीजिए कोई दो पोस्टें हैं, दो पोस्ट हैं और उन दो पोस्ट में जो है <clears throat> दो पोस्ट में जो है एक व्यक्ति दो दो पोस्टों में जो है एक व्यक्ति OBC से खड़ा हुआ या एक व्यक्ति जो है <clears throat> GENERAL से खड़ा हुआ। तो हम यदि चाहे भले ही OBC वाले के कम नंबर आए हों, बट हम क्या करें कि OBC वाले को नौकरी दे दें GENERAL के मुकाबले, तो हम ये क्या करते हैं, प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट। मतलब हमने क्या किया कि GENERAL वाले को जो है बाहर कर दिया, OBC वाले के कम नंबर आने के बावजूद भी, कम नंबर आने के बावजूद भी हमने इसको नौकरी दे दी। या आप ऐसे कर लीजिए, अगर इसको इक्वल नंबर आए होते, जैसे मान लीजिए इसके हंड्रेड परसेंट नंबर, इसके भी हंड्रेड परसेंट नंबर, तो भी जो है हम इसी को नौकरी दे दें, यही कहलाता है प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट। मतलब आपने एक वर्ग विशेष को जो है हटा करके आपने जो कमज़ोर तबका था OBC का या SC का या ST का, उसको आपने प्रेफरेंस दे दी, यही कहलाता है प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट। ये एक तरीके का रिजर्वेशन नहीं होता है, बट ये प्रेफरेंस होती है, आपने प्रेफरेंस पहले उसको दी है, रिजर्वेशन कैटेगरी में नहीं आता है। ये प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट मैंने आपको बताया दो तरीके से होता है, एक वीकर वर्जन इसका आता है जिसमें आपको स्किल दी जाती है कमज़ोर वर्गों को, और एक होता है स्ट्रांग वर्जन। <coughs> इस स्ट्रांग वर्जन में जो है आप कोटा निर्धारित कर देते हो, मतलब कि फिर कि पंद्रह परसेंट सीट जो है वो SC कैटेगरीज भरी जाएंगी, सेवन पॉइंट फाइव परसेंट सीट जो है वो ST कैटेगरीज फिल की जाएंगी, और जो सत्ताईस परसेंट सीट हैं वो OBC कैटेगरी से फिल की जाएंगी, और टेन परसेंट जो सीटें हैं वो डब्लू ये जो है इकोनॉमी EWS कैटेगरी से फिल की जाएंगी। ये आपने क्या किया, कोटा बना दिया कि 15% SC कैटेगरी से, 7.5% ST कैटेगरी से एंड 27% OBC कैटेगरी से, 10% EWS कैटेगरी से जो है सीटों का जो है भर, भरा जाएगा। यानी कि इतनी सीटें आपने रिजर्व कर दी, इसी को कहते हैं रिजर्वेशन या कोटा सिस्टम, मतलब आपने कोटा निर्धारित कर दिया। ठीक है, अब जो है हमारा वीडियो का जो ये एक टॉपिक था सोशल जस्टिस और किस तरीके से प्रोविज़न किए जाते हैं, और सोशल जस्टिस में मैंने आपको बताया अफर्मेटिव एक्शन। अफर्मेटिव एक्शन के बाद मैंने बताया प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट। प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट के दो तरीके होते हैं, वीकर तरीका, एक स्ट्रॉन्ग तरीका। वीकर तरीके में स्किल दी जाती है, जबकि स्ट्रॉन्ग तरीके में जो है कोटा निर्धारित कर दिया जाता है। तो ये हमारा जो है पहला टॉपिक खत्म हो चुका है। अब हम बात करेंगे, अब हम बात करेंगे SC and ST social group के बारे में, यानी कि SC और ST सोशल ग्रुप क्या होता है और क्या इसके प्रोविजंस हैं, क्या इसके लीगल जो है जजमेंट्स हैं, <clears throat> क्या इसके कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस हैं, क्या इसके आर्टिकल्स हैं, इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। अब हम बात करने वाले हैं SC कैटेगरी के बारे में, SC एंड ST। तो SC एंड ST पे जो है हम बात करने जा रहे हैं। और SC एंड ST की यदि बात की जाए तो ये दरअसल SC और ST कैटेगरी आके दुनिया में आई कहाँ से, भारत में कहाँ से आई? तो SC और ST जो है ये एक सोशल ग्रुप है। शेड्यूल कास्ट का मतलब होता है कुछ निचले तबके के लोग, कुछ निचली जातियों के लोग, जिनको जो है डॉक्टर बी आर अंबेडकर दलित कहते हैं और वहीं महात्मा गांधी हरिजन कहकर पुकारते हैं। और जो ST जाति है ये ट्राइब्स वगैरह होती हैं, जो आदिवासी लोग होते हैं वो ST कैटेगरी में आते हैं, जबकि निचले तबके के कुछ लोग होते हैं जो socially and educationally socially and educationally weak होते हैं, उनको SC कैटेगरी में रखा जाता है। ये सबसे पहली बार जो है वो government of India act government of India act 1935 के अनुसार इसको SC और ST जो सोशल ग्रुप थे उनको अस्तित्व में लाया गया। मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले यदि अस्तित्व में लाने की बात है तो वो की गई थी 1932 में। 1932 में यदि आपको याद हो तो रैमजे मैकडोनाल्ड ने जो है वो एक कम्युनल अवार्ड पेश किया था, जिसका मतलब ये था कि अगर आपको थोड़ा सा भी बेसिक पता हो कि मार्ले मिंटो ने जो है एक जो फादर ऑफ जिनको जो है मतलब जाति सिस्टम के लिए उन्होंने जो है अलग अलग लोगों के लिए जिम्मेदार ठहराया। जैसे मान लीजिए कि हिंदुओं के लिए हिंदू वोट करेंगे, मुस्लिमों के लिए मुस्लिम वोट करेंगे, मतलब अपने उम्मीदवार को उसी जाति विशेष के लोग वोट करेंगे। इसी को लेकर के रैमजे मैकडोनाल्ड ने 1932 में ये कहा था कि हिंदुओं में हिंदू हिंदू को वोट नहीं करेंगे, बल्कि हिंदू के अंदर भी हम तमाम तमाम तरीके का जो है डिवाइडेशन कर देंगे कि दलित लोग दलित को वोट करेंगे, हिंदू हिंदू को वोट करेंगे और अदर जातियां, मतलब हिंदुओं के अंदर डिवाइडेशन चालू कर दिया, जिसको रोकने के लिए पूना पैक्ट साइन हुआ। पूना पैक्ट किसके किसके बीच में? तो पूना पैक्ट साइन हुआ था एम के गांधी, महात्मा गांधी और डॉक्टर बी आर अंबेडकर के बीच, जिसमें यह कहा गया कि हम जो है दलित तक को जो है दलितों को जो है अलग से हिंदू की हिंदुओं के अंतर्गत दलितों को अलग नहीं करेंगे, एक ही में रखेंगे, बट हम रिजर्व सीटें कर देंगे, और किसके लिए? दलितों के लिए। तो इस पे जो है डॉक्टर बी आर अंबेडकर मान गए और गांधी जी भी मान गए, और उसके बाद जो है पूना पैक्ट हो जाता है, जिसमें ये कहा जाता है कि हिंदुओं के अंदर हम अलग से डिवाइडेशन नहीं करेंगे, बल्कि दलितों को सीटें रिजर्व कर देंगे। हम ये जो जो डिवाइड एंड रूल पॉलिसी है इसको कहीं ना कहीं इसमें इम्प्लीमेंट करने से बचेंगे। तो फाइनली जो है रिजर्व सीटों का जो प्रावधान था वो पूना पैक्ट में साइन हो चुका था M K Gandhi, doctor B R Ambedkar के अंतर्गत। तो ये जो है आप एक तरीके से ओरिजिन मान सकते हो यहाँ से। बट जो लीगली इंट्रोडक्शन इसका हुआ था SC और ST कैटेगरी का, वो होता गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 में। और <clears throat> ये जो कम्युनिटी है, ये जो सोशल ग्रुप है, इसमें आते कौन है? तो इसमें आते हैं हिंदू दलित, हिंदू दलित आते हैं, और जो है सिख आते हैं, <coughs> सिख में जो दलित लोग हैं वो आते हैं, और इसमें जो है बुद्धिस्ट भी आते हैं। जी हाँ, इसमें बुद्धिस्ट भी आते हैं, और इसमें मुसलमान और ईसाई लोग नहीं आते हैं। 2011 की जनगणना के जनगणना के अनुसार अगर हम माने तो इसमें जो है करीब करीब 1206 कास्ट आती हैं S C S C and S T category में, SC कैटेगरी में, सॉरी SC कैटेगरी में जो है 1206 कास्ट आती हैं। अब शेड्यूल कास्ट से जुड़े हम कुछ जो है लीगल जो है आर्टिकल्स पे बात कर लेते हैं। तो आर्टिकल नंबर हम 54 की बात करें, इसके रिलेटेड बात आर्टिकल है आर्टिकल 15(4। आर्टिकल 15(4 कहता है कि special provision for socially and educationally backward citizenship और citizens of SC and ST, यानी कि सरकार जो है, स्टेट जो है, उसको कोई भी रोकेगा नहीं। अगर स्टेट जो है अगर कुछ स्पेशल प्रोविजन बनाती है किसके लिए, socially and educationally backward citizens of SC and ST category, यानी कि SC and ST category के लिए यदि कोई educational educational जो है इंस्टीट्यूट में यदि एडमिशन या किसी भी चीज़ से रिलेटेड अगर कोई स्पेशल प्रोविज़न बनाती है सरकार, तो उस अगर किसी S C and S T category में एजुकेशनली जो बैक एंड सोशली बैकवर्ड जो कास्ट है SC और ST, इसके लिए अगर कोई स्पेशल प्रोविज़न बनाया जाता है तो उसके लिए जो है सुप्रीम कोर्ट कोई उस पर कुछ नहीं कहेगा, यानी कि उसको सही माना जाएगा। कोई भी जो है उस पर गलत मतलब आपत्ति नहीं उठाई जाएगी कि आप स्पेशल क्यों तरजीह दे रहे हो। तो ठीक है, सोशली एंड एजुकेशनली जो वीकर सेक्शन है SC and ST, उसके लिए अगर कोई आर्टिकल नंबर 15(4 में स्पेशल प्रोविजन बनाया जाता है तो उसको जो है आप ये नहीं कह सकते, चैलेंज नहीं उसको किया जा सकता है सुप्रीम कोर्ट में। <clears throat> फिर आर्टिकल नंबर 15(5 में कहा गया है, आर्टिकल नंबर 15(5 में कहा गया है, ये देखिए इसमें कहा गया आर्टिकल नंबर 15(4 में ये कहा गया कि सोशली एंड एजुकेशनली जो वीक हैं SC और ST के कुछ जो सिटीजन्स, उनको जो है सरकार स्पेशल प्रोविजन बना सकती है उनके लिए। और आपको आर्टिकल 15 अगर पता हो तो वहाँ पे रेस, कास्ट, इसके आधार पे आप विभेद नहीं करोगे किसी के बीच में, ये कहा गया है। मतलब आप किसी जाति विशेष को जो है विशेष नौकरी दे दो और किसी जाति विशेष को देख करके उसको नौकरी नहीं दे रहे हो, तो आप किसी भी जाति आधार के भेद नहीं करोगे। इसको लेकर के आर्टिकल नंबर 15(4 में रोका गया है कि नहीं, हम जो है एक कानून स्पेशल बना सकते हैं SC और ST कैटेगरी के लिए। और फिर आर्टिकल नंबर 15(5 में ये कहा गया है कि educational जो इंस्टीट्यूट होंगे, educational जो इंस्टीट्यूट होंगे उसमें जो है इन लोगों को स्पेशल एडमिशन और स्पेशल सीटें अलॉट की जा सकती हैं। आर्टिकल नंबर 15(4 में ये, 15(5 में ये बात की गई है। Article number 15 clause 5 and article number 15 clause 4 में जो है स्टेट को ना रोकने की बात कही गई है। फिर आर्टिकल नंबर 16 क्लास 4 की अगर बात की जाए, आर्टिकल नंबर 16 क्लास 4 जो जो है नौकरियों में आरक्षण की बात करता है। इसमें कहा गया है कि नौकरी में जो है SC और ST को जो है रिजर्वेशन मिलेगा, यानी कि इसमें जो है जॉब के बारे में बात की गई, SC एंड ST को जो है आप रिजर्वेशन दे सकते हो सीधा सीधा। फिर आर्टिकल नंबर 46 में, आर्टिकल नंबर 46 में कहा गया है, आर्टिकल नंबर 46 अगर आपको पता हो तो आर्टिकल नंबर 46 ये डीपीएसपी में आता है, यानी कि directive principle of state policy, एक तरीके के जो है इनजस्टिसेबल नॉन जस्टिसेबल जो प्रोविजंस होते हैं जिसमें स्टेट को ये तरजीह, स्टेट को ये डायरेक्ट किया जाता है कि आप किस तरीके के कानून बनाएंगे। तो उसमें आर्टिकल नंबर 46 कहता है कि सोशल इनजस्टिस और एक्सप्लॉयटेशन, यानी कि जो सामाजिक जो भेदभाव होता है और जो उनका शोषण होता है, SC और ST को हम जो है सोशल इनजस्टिस एंड एक्सप्लॉयटेशन से बचाएंगे। यानी कि यहाँ पे जो है इनजस्टिस और एक्सप्लॉयटेशन जो होता है SC एंड ST का, उसको जो उससे जो है स्टेट इनकी रक्षा करेगा, ये कहा गया आर्टिकल नंबर 46 में। और जो सोशल इनजस्टिस कैसे होता है, सोशल इनजस्टिस का मतलब है कि इनके जो educational educational and economic educational and जो इकोनॉमिक इंटरेस्ट हैं, यानी कि इनके जो हित हैं उनमें जो है उनका जो है एक तरीके से सुरक्षा प्रदान करेगा स्टेट। फिर आर्टिकल नंबर 164 में कहा गया है, आर्टिकल नंबर 164 में कहा गया है, क्या कहा गया है, आर्टिकल 164 में कहा गया कि मिनिस्टर इंचार्ज बनाया जाएगा for the welfare of SC ST and OBC, यानी कि मिनिस्टर इंचार्ज बनाया जाएगा, एक पद बनाया जाएगा मिनिस्टर इंचार्ज का जो वेलफेयर के लिए काम करेगा SC ST और OBC के लिए। और छत्तीसगढ़, झारखंड, मध्य प्रदेश, उड़ीसा में ये जो है मिनिस्टर इंचार्ज बनता है, ठीक है। और यदि हम बात करें तो आ जाते हैं आर्टिकल नंबर 330 पे। आर्टिकल नंबर 330 कहता है, 330 कहता है कि लोकसभा में SC एंड ST को जो है हम रिजर्वेशन देंगे, यानी कि लोकसभा में SC एंड ST सीटों को जो है रिजर्वेशन दिया जा सकता है, लोकसभा की बात करता है। वहीं पे आर्टिकल नंबर 332 की बात करें, यानी कि आर्टिकल नंबर 332 की बात करें तो ये बात करता है, आर्टिकल नंबर 332 बात करता है विधानसभा में जो विधानसभा होती हैं, विधानसभाएं यानी कि स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली जो होती हैं उसमें जो है रिजर्वेशन की बात करता है SC एंड ST के लिए आर्टिकल नंबर 332। वहीं पे आर्टिकल नंबर 334 की बात की जाए, आर्टिकल 334 जो है वो बात करता है reservation in Lok Sabha and state legislature for SC and ST, यानी कि जो रिजर्वेशन है वो लोकसभा में के साथ साथ जो है स्टेट लेजिस्लेचर में भी, स्टेट लेजिस्लेचर यानी कि राज्य विधानमंडल और लोकसभा में रिजर्वेशन की बात करता है अगले 80 साल के लिए जब से ये संविधान लागू हुआ। यानी कि अगर 50 में अगर 80 जोड़ोगे तो 2030 तक के जो है ये रिजर्वेशन चलेगा। लेकिन मैं यहाँ पे आपको बता दूँ, यहाँ पे एक कम्युनिटी और जुड़ी थी जिसका नाम था एंग्लो इंडियन, और इस एंग्लो इंडियन को जो है 70 साल के लिए कहा गया था, 70 ईयर तक संविधान के शुरू होने के साथ 70 साल तक कहा गया था। यानी कि एंग्लो इंडियन का पद जो है, एंग्लो इंडियन को रिजर्वेशन देना खत्म हो चुका है, लेकिन अभी ये जारी है लोकसभा और जो है स्टेट लेजिस्लेचर में जो है अगले 80 सालों तक, यानी कि आज़ाद जहाँ से संविधान लागू हुआ उसके 80 सालों तक, अगले 80 सालों तक हम इन लोगों को रिजर्वेशन देते रहेंगे। बट एंग्लो इंडियन चूंकि 70 साल था और वो ख़त्म हो चुका है, इसलिए एंग्लो इंडियन को अब कोई जो है रिजर्वेशन नहीं मिलता है। एंग्लो इंडियन का मतलब वो लोग होते हैं जो जो है इंग्लैंड से आए थे यहाँ पर जो है शासन करने, और जो मतलब कोई भी इंग्लैंड का व्यक्ति, लंदन का व्यक्ति उस समय का हो सकता है जिसने जो है यहाँ पर शादी कर ली और यहाँ पर जो है परिवार वरिवार बसा लिया। अगला बात करते हैं article number thirty three hundred thirty five. Article number three hundred thirty five पे अब हम जा रहे हैं, और आर्टिकल नंबर 335 जो बात करता है, तो यहाँ पे जो है मैं आपको बताने वाला हूँ आर्टिकल नंबर 335 के बारे में। तो आर्टिकल नंबर जो 335 है, एक सेकेंड, आर्टिकल नंबर 335, तो आर्टिकल 300 जो 35 है वो बात करता है claims of SC and ST to serve and post of centre and state, यानी कि SC एंड ST ऐसा क्लेम कर सकते हैं कि उनको जो है नौकरियों में रिजर्वेशन मिलना ही चाहिए और उनके लिए कुछ जो है स्पेशल प्रोविज़न करने चाहिए, जैसे उनकी जो मार्किंग है यानी कि जो उनके नंबर हैं वो कम लिए जाएं। इसलिए आप देखते होंगे कि SC की जो कट ऑफ होती है वो कम जाती है, ST की कट ऑफ कम जाती है, OBC कट ऑफ कम जाती है, जबकि GENERAL की कट ऑफ ज़्यादा जाती है। मतलब उनके लिए कुछ इवोल्यूशन जो है यानी कि जो कॉपियों का करने का है उसको कम किया जाए, और वो ऐसा क्लेम कर सकते हैं आर्टिकल नंबर 335 के अनुसार। आर्टिकल नंबर 338 क्या कहता है? आर्टिकल नंबर 338 कहता है कि आप जो है ये देखिए कॉन्स्टिट्यूशनल स्टैचुरी एक नहीं, ये जो है कॉन्स्टिट्यूशनल स्टैचुरी जो है एक एक आयोग बनाया जाएगा, नेशनल कमीशन फॉर SC, यानी कि नेशनल कमीशन फॉर SC बनेगा, यानी कि ये जो है शेड्यूल कास्ट का एक आयोग बनाए बनाने का जो है प्रोविज़न करता है। और ये कोई परीक्षाओं में पूछा जाता है कि national commission for schedule caste ये जो है कि स्टैचुरी बॉडी है या जो है एक तरीके से लीगल बॉडी है। तो ये जो है संविधान से बनाया गया है national commission for schedule caste, ठीक है। और आर्टिकल नंबर तीन सौ अड़तीस A, article number three hundred thirty A eight A जो है वो बात करता है नेशनल कमीशन फॉर ST, यानी कि ये national commission for ST category के लिए बात करता है, यानी कि शेड्यूल ट्राइब्स के लिए जो है एक आयोग बनाने की भी बात करता है। वहीं पे जो है आर्टिकल नंबर 341 की यदि बात की जाए, आर्टिकल नंबर थ्री हंड्रेड फोर्टी वन की अगर बात की जाए तो ये बात करता है, किसके लिए बात करता है? ये बात करता है empowers president to specify caste, races or tribes as scheduled caste under संविधान। यानी कि ये जो है ये ताकत देता है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को कि कौन सी जात, जातियों को, कौन सी जातियों को या रेस को या नस्लों को या ट्राइब्स को प्रेसिडेंट अगर चाहे तो उनको जो है in the ambit of SC category वो ला सकता है। मतलब ये सुप्रीम, ये जो है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को ताकत है कि वो चाहे तो किसी भी कास्ट या किसी भी रेस या किसी भी ट्राइब को SC कैटेगरी के अंतर्गत ला सकता है। ये प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास ताकत है। वहीं पे अगर बात की जाए जो आर्टिकल नंबर 332 है, आर्टिकल 342 ये बात करता है कि आ, ये बात करता है <coughs> कि जो भी आपको जो लिस्ट है, जो भी लिस्ट है वो जो है आपको कहाँ देखने को मिलेगी, वो आपको देखने को मिलेगी आर्टिकल नंबर 341 में। मतलब आप जो है जो कास्ट कास्टें आती हैं SC कैटेगरी के अंतर्गत वो आपको कहाँ देखने को मिल जाएंगी, आर्टिकल नंबर 341 में। आर्टिकल नंबर 364, थ्री हंड्रेड, आर्टिकल नंबर 366 क्लास 24 कहता है कि SC का मतलब होता है, SC का मतलब होता है 341। क्या मतलब? मतलब आपको SC कैटेगरी की जो जाति, ये आर्टिकल नंबर 342 अभी मैंने आपको बताया नहीं है और जो मैंने अभी बताया है वो गलती से निकला है मेरे मुंह से। अभी आप ये समझिए कि आर्टिकल नंबर 366 क्लास 24 ये कहता है कि SC कैटेगरी में आने वाली जातियों की जानकारी आपको जो है आर्टिकल नंबर 341 में मिलेगी। ये बात करता है आर्टिकल नंबर 366 क्लास 24 इसके बारे में बात करता है। और मैं आपको बता दूं आर्टिकल नंबर 342 क्या बात करता है, अभी मैं आपको जो बोल गया वो गलती से बोल गया। आर्टिकल नंबर 342 बात करता है कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को ताकत है, वो चाहे तो किसी भी जाति, नेशनल या रेस को जो है ST कैटेगरी के अंतर्गत ला सकता है। मतलब जो बात SC के लिए यहाँ पे की गई है कि किन जातियों को लाना है SC कैटेगरी के अंतर्गत प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ला सकता है, ST कैटेगरी के अंतर्गत जिन जातियों को लाना है वो जो है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ला सकता है आर्टिकल नंबर 342 के तहत। अगली बात की जाए आर्टिकल नंबर आर्टिकल नंबर 366, 366 क्लास 25 ये बात करता है कि अगर आपको ST कैटेगरी को, ST की कैटेगरी में आने वाली जातियों को अगर आपको देखना है, ST कैटेगरी में कौन सी जातियां आती हैं, शेड्यूल ट्राइब्स में कौन सी जातियां आती हैं, तो आपको जाना पड़ेगा आर्टिकल नंबर 342 में। ये कौन बात कहता है? ये कहता है आर्टिकल नंबर 366 क्लास 25 इसके बारे में बात करता है। वहीं पे अगर हम आगे बढ़ते हैं तो आगे आपको बता दें कि एक आर्टिकल और आता है जिसका नाम है आर्टिकल नंबर 243 क्लास डी।
ये अगर आपको पता हो तो पंचायती राज इंस्टीट्यूशन में रिजर्वेशन की बात करता है SC and ST category के लिए। किसमें? पीआरआई में, यानी कि पंचायती राज इंस्टीट्यूशन जो है, जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1992 के तहत जो आए थे, उसमें रिजर्वेशन की बात की जाती है SC and ST category के लिए। पंचायती राज इंस्टीट्यूशन में रिजर्वेशन की बात की जाती है आर्टिकल नंबर 243 क्लास डी के अनुसार, ठीक है। तो ये मैंने जो है जितने भी आपके रिलेटेड जो है कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस थे, जितने भी जो प्रावधान थे, वो मैंने सारे आपको एक साथ इतने सारे प्रोविजन मैंने आपको बता दिए और शायद आपको जो ये किसी भी यूट्यूब वीडियो में देखने को ना मिले। इसीलिए जो है मैं कभी भी कोई भी वीडियो लाता हूँ तो बहुत research कर पे करके उस पर लाता हूँ, उसके पीछे काफ़ी research होती है। और यदि आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो अभी फटाक से लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें यदि आपको डीप अंडरस्टैंडिंग किसी भी टॉपिक में चाहिए होती है। हालांकि वीडियो लेट आती है बट डीप वीडियो आती है, मतलब जो है आपको इसमें तमाम तरीके की चीज़ों के बारे में अभी पता चलने वाला है। अगला जो सोशल कैटेगरी है, अगला जो आप सुनते हो नाम, वो सुनते हो OBC का। मैं SC कैटेगरी पे बात कर चुका हूँ, उसके लीगल प्रोविजंस के ऊपर भी बात कर चुका हूँ। अब मैं बात करने वाला हूँ अदर बैकवर्ड कास्ट पे, यानी कि OBC कैटेगरी। ये OBC क्या होता है, तो OBC समझ लेते हैं। OBC की अगर बात की जाए तो इसका फुल फॉर्म होता है अदर बैकवर्ड कास्ट, यानी कि अन्य पिछड़ा वर्ग। तो मैं आपको बता दूं कि हमारे देश में OBC की जो संख्या है बहुत ही ज़्यादा है, इसीलिए इसको लेकर के पॉलिटिक्स होती रहती है। तो ये जो कास्ट है, ये जो एक बात मैं आपको बता दूं, ये कोई सोशल ग्रुप नहीं है, ये बात आपको पता होनी चाहिए। जैसे SC और ST कैटेगरी थी वो सोशल ग्रुप थी, ये सोशल ग्रुप नहीं है। ये क्या है, ये मिडिल कास्ट है, जो जो है हायर वर्ड, यानी कि जो जो अपर जाते हैं, यानी कि जो अपर कैटेगरी है जातियों की, और जो SC and ST category है उसके बीच में आती है OBC कास्ट, OBC. अब OBC कैसे आती है, तो ये हमारे देश में सबसे बड़ा लार्ज पॉपुलेशन यानी कि जो कवर करता है वो OBC कैटेगरी ही कवर करती है। और ये जो है ये किस तरीके की कम्युनिटी है, क्या क्या इसके पास है, तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो हमारे देश में जो है दो एक मिनट का मैं ब्रेक लेना चाहूँगा। तो जो हमारे देश में OBC कैटेगरी है, अगर इसकी बात की जाए तो ये हमारे देश में लैंड ओनिंग कम्युनिटी है, यानी कि इसके पास सबसे ज़्यादा ज़मीन है। ज़मीन अमीन के मामले में OBC कम्युनिटी जो है स्ट्रांग है, पावरफुल फार्मिंग कम्युनिटी आती है इसके अंतर्गत।
वहीं पे अगर बात की जाए, इसमें स्मॉल पीजेंट आते हैं, छोटे छोटे कृषक भी आते हैं, आर्टिसन भी आते हैं, कलाकार भी आते हैं, सर्विस करने वाले लोग भी इसी कैटेगरी में आते हैं, नोमैड यानी कि घुमक्कड़ प्रकृति के लोग भी OBC में आते हैं। और ये जो पॉलिटिकली डोमिनेटेड कम्युनिटी है, यानी कि इसमें राजनीति जो बड़े बड़े आप पदों पे आसीन लोग देखते होंगे पॉलिटिक्स में, वो भी इसी से लगभग रिप्रेजेंट करते हैं। और लेकिन एक चीज़ इसकी ख़राब है, वो ये है कि ये अंडर रिप्रेजेंटेटेड है किसमें, एजुकेशन में, शिक्षा के मामले में ये थोड़ी अंडर रिप्रेजेंटेटेड रह जाती है, इसलिए इसको जो है हम OBC कैटेगरी में पढ़ने वाले हैं। यानी कि ये जो कैटेगरी है, ये मैं आपको बता दूं कि इसमें जो जातियों का, कि OBC कैटेगरी में कौन सी जाति आएगी, इसकी लिस्ट जो है सेंटर और स्टेट अलग अलग बनाते हैं, इसलिए थोड़ा डाटा में गड़बड़ी रहती है। यानी कि सेंटर की अलग लिस्ट मिलेगी, स्टेट की अलग लिस्ट मिलेगी OBC पे। और यहाँ पे अगर बात की जाए, जिसका नाम तो है अदर बैकवर्ड कास्ट, लेकिन सवाल ये है कि ये बैकवर्ड का मतलब क्या है, ये कौन बैकवर्ड को डिफाइन करेगा। तो हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं पे भी जो है बैकवर्डनेस को डिफाइन नहीं किया किया गया है, और जिस चीज़ को डिफाइन नहीं किया जाता है उसके लिए हम प्रिफर करते हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के जजमेंट्स। तो यहाँ पे जो है मैं आपके सारे जजमेंट्स लेकर के आया हूँ, क्योंकि पूरी research की की जाती है किसी भी वीडियो के ऊपर। तो मैं आपको बता दूं, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के इस बैकवर्डनेस को लेकर के तीन जजमेंट हैं। पहला जजमेंट है M R Balaji versus Mysore, 1963 का केस था, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने कहा कि किसी भी OBC कैटेगरी में किसी भी जाति को स्पेसिफाई करने के लिए एक कास्ट जो है वो रिलेवेंट फैक्टर है। दूसरा केस था N M Thomas versus state of Kerala, 1976 का केस है, जिसमें कहा था कि जाति यानी कि कास्ट जो है एक सोल फैक्टर है, किसी भी OBC में जो जाति है यानी कि OBC कैटेगरी में जो जाति है वो सोल फैक्टर है। फिर जो है Indira Sawhney Case, जो तो बहुत फेमस केस है, जिसकी मैं अभी वीडियो में आगे चर्चा भी करने वाला हूं। Indira Sawhney Case में सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने कहा कि कास्ट किसी भी कैटेगरी में जो कास्ट है वो एक डोमिनेंट फैक्टर होती है, यानी कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने जो है किसी भी कैटेगरी में जाति पे एक विशेष बल दिया है अपने तमाम तरीके के जजमेंट के रिकॉर्डिंग, जिसमें मैंने आपको बताया। इंदिरा साहनी जो जजमेंट था वो 1992 का था, M R Balaji versus Mysore 1963 का केस था, M N M Thomas versus state of Kerala 1976 का केस था। तो ये मैंने सारे केस थे आपको बता दिए। अब ये जो है OBC एक सोशल ग्रुप नहीं है, बल्कि ये क्या है, ये socially and economically heterogeneous caste है। मतलब जो SC और ST थी वो सोशली और जो है एजुकेशनली वीक थी, बट ये जो है ये socially socially and एजुकेशनली नहीं, इकोनॉमिकली वीक हैं, ये इकोनॉमिकली वीक हैं, ठीक है, मतलब ये समाज में वीक हैं और इनके पास पैसे की भी थोड़ी कमी है, ठीक है। तो इकोनॉमिकली एंड सोशली ये वीक क्लास मानी जाती है और ये कोई ग्रुप नहीं है, पहले आप समझ लीजिए ये सोशल ग्रुप नहीं है, ये याद रख लीजिएगा, बिल्कुल दिमाग में बैठा लीजिएगा, ये कोई सोशल ग्रुप नहीं है, बल्कि इसमें वो जातियाँ आती हैं जो सोशली और इकोनॉमिकली वीक हैं, ठीक है। जैसे S C and S T social group था, वो ये नहीं है। आप चलिए बात कर लेते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस के बारे में। कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको मैं बताना चाहूँगा आर्टिकल नंबर 15(4 कहता है कि स्टेट को ये राइट है कि वो OBC के फेवर में कुछ स्पेशल प्रोविजन बना सकता है, ठीक है। और आर्टिकल नंबर 15(4 ये कहता है कि स्पेशल प्रोविजन जो है बना सकता है, और ये स्पेशल प्रोविजन बनाने की जो बात है ये आर्टिकल नंबर 15(4 में कही जाती है SC, ST, OBC के लिए स्पेशल प्रोविजन स्टेट बना सकता है, और उस पर ये नहीं स्टेट को आप चैलेंज कर सकते हो कि आपने ये डिस्क्रिमिनेशन कर दिया, हमारी जातियों का क्या, आपने किसी कैटेगरी को स्पेशल दे दिया, आप चैलेंज नहीं कर सकते हो। और ये जो आर्टिकल नंबर 15(4 था ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1951 के तहत ऐड किया गया था। फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1951 के तहत इस आर्टिकल को जो है, इस क्लाज को जो है डाला गया था। वहीं पे आर्टिकल नंबर 15 क्लास 5 की बात करें, आर्टिकल नंबर 15 क्लास 5 बात करता है, आर्टिकल नंबर 15 क्लास 5 बात करता है कि एजुकेशन इंस्टीट्यूट में, एजुकेशन इंस्टीट्यूट में हम जो है एडमिशन के लिए, एडमिशन देने के लिए, एडमिशन के लिए एजुकेशन इंस्टीट्यूट में जो है हम इन OBC, SC और ST कैटेगरी के लिए एक स्पेशल प्रोविज़न कर सकते हैं, यानी कि उसमें जो है कुछ सीटें आपको इन लोगों को देनी पड़ेंगी। इसकी जो है बात करता है आर्टिकल नंबर 15 क्लास 5। लेकिन ये देखिए, वो स्कूल चाहे माइनॉरिटी, वो स्कूल चाहे एडेड हो या अनएडेड हो, चाहे सरकार से पैसा मिलता हो चाहे पैसा ना मिलता हो, किसी भी प्रकार का स्कूल हो, सिवाय इसके कि वो माइनॉरिटी स्कूल ना हो, वहाँ पे ये क्लॉज नहीं लगेगा, ये याद रखिएगा। और माइनॉरिटी स्कूल कौन से होते हैं? माइनॉरिटी स्कूल होते हैं जो आपको आर्टिकल नंबर 30 क्लास 1 में देखने को मिलेंगे। मतलब, मतलब आर्टिकल नंबर 30 क्लास 1 के जो स्कूल हैं, जो माइनॉरिटी स्कूल हैं, उसको छोड़ करके पूरे देश में ये कानून लागू होता है, ठीक है। अगला बात करिए जाए, अगला बात अगर आप करोगे तो आर्टिकल नंबर 16, आर्टिकल नंबर 16 क्लास 4 जो है, आर्टिकल नंबर 16 क्लास 4 जो है वो बात करता है रिजर्वेशन इन जॉब, यानी कि जॉब में जो है रिजर्वेशन इनको मिलेगा OBC कैटेगरी को। फिर बात की जाए तो आर्टिकल नंबर 38 क्लास बी, आर्टिकल नंबर 338 क्लास बी भी जो है इनके बारे में बात करता है। क्या बात करता है? आर्टिकल नंबर 338 बी बात करता है कि नेशनल कमीशन एक बननी चाहिए OBC के लिए, यानी कि नेशनल कमीशन फॉर OBC ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन है, यानी कि संवैधानिक तरीके से एक कमीशन, एक आयोग बनना चाहिए, national commission for other backward caste. और ये कब ऐड किया गया था, किस तरीके से ऐड किया गया था? तो ये ऐड किया गया था एक सौ दो, one hundred two constitutional amendment act 2018 के तहत, 102 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2018 के अनुसार एक नेशनल कमीशन फॉर OBC होनी ही चाहिए, ये जो है ऐड किया गया था। वहीं पे आर्टिकल नंबर 15 क्लास 5 की बात करी जाए कि एडमिशन में जो है, शिक्षा में एडमिशन में जो है कुछ जो सीटें हैं वो OBC कैटेगरी को दी जाएं। और इसकी बात किस कॉन्स्टिट्यूशनल <clears throat> अच्छा ये कॉन्स्टिट्यूशन में शुरुआत में नहीं था, ये बाद में कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 93, 93 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2005, 2005 जो ये का एडमिशन का जो एक रिजर्वेशन देने का जो बात बात है वो ninety third constitutional amendment act 2005 के अनुसार ये क्लास डाला गया OBC कैटेगरी के लिए। आगे यदि बात की जाए, आगे यदि बात करोगे तो आर्टिकल नंबर 340 आता है, यानी कि आर्टिकल 340। आर्टिकल 340 बात करता है, आर्टिकल 340 बात करता है कि appointment of commission to investigate the condition of backward class class suggest measures, यानी कि जो OBC कैटेगरी है इनकी करंट uh, यानी कि अभी जो इस समय जो इनमें समस्याएं हैं और इनका जो निराकरण करने के लिए एक आयोग बनाया जाएगा, एक कमीशन बनाई जाएगी, एक कमीशन बनाई जाएगी जो इंक्वायरी करेगी कि इस जाति में जो है क्या ऐसे मेजर्स लिए जा सकते हैं, कुछ ऐसा चीज़ों को सजेस्ट करे कि OBC के ऊपर मतलब research कीजिए और उस पर जो है कुछ सजेशन दीजिए ताकि सरकार जो है उस पर वो स्टेप्स ले सके। और ये जो है OBC कैटेगरी के लिए किया गया था, यानी कि जो सोशली एंड एजुकेशनली वीक हैं, सोशली एंड एजुकेशनली वीक हैं, उनके लिए जो है ये मेजर सजेस्ट किया जाए, ठीक है। और ये इसके लिए एक कमीशन बनाई जाएगी, समय समय पे कमीशन बनती रहेगी। ये आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है, आप याद रखिएगा, क्योंकि इसी को लेकर के तमाम तरीके के केस इंडिया में हुए हैं। चलिए आगे बात करते हैं। आगे बात करें तो आर्टिकल नंबर आता है, आर्टिकल नंबर आता है 342 क्लास ए। 342 ए सॉरी 342 ए बात करता है कि एक सेंट्रल लिस्ट होगी, सेंट्रल लिस्ट ऑफ SEBC होगी, यानी कि एक इनकी सेंट्रल लिस्ट के बारे में बात करता है जहाँ पे जो है आपको इनकी लिस्ट देखने को मिल जाएगी कि इसमें कौन-कौन सी जातियाँ वगैरह आती हैं। ये सेंट्रल लिस्ट जो है OBC की, ये आपको कहाँ देखने को मिलेगी, ये कब ऐड की गई थी, सबसे पहले तो ये समझ लीजिए। तो सेंट्रल लिस्ट ऑफ OBC जो है वो ऐड की गई थी आर्टिकल three hundred, three hundred forty two A में, एक सौ दो, 102 constitutional amendment act, 102 constitutional amendment act nineteen two thousand eighteen के अनुसार ये ऐड की गई थी सेंट्रल लिस्ट ऑफ OBC. वहीं पे अगर बात की जाए आर्टिकल 366, आर्टिकल 366, 366 clause 26, clause 26 sub clause 6, sub clause 6, article 366 clause 26 sub clause 6 C, ये समझ लीजिए आप research किस लेवल की की गई है, इस वीडियो को देख करके आप समझ लीजिए, क्योंकि मैं कितना आपको जो है उसमें निकाल के लाया हूँ। तो आर्टिकल नंबर थर्टी तीन सौ छाछठ clause 26 sub clause C कहता है कि जो सेंट्रल लिस्ट ऑफ OBC है, इसकी अगर आपको लिस्ट देखनी है, इसकी जो डेफिनेशन देखनी है, वो डेफिनेशन आपको इसकी कहाँ पे मिलेगी, वो डेफिनेशन मिलेगी आपको आर्टिकल नंबर 342 ए में। यानी कि अगर आपको लिस्ट और डेफिनेशन वगैरह सब कुछ देखना है तो आप कहाँ पे चले जाइए, आप चले जाइए 342 ए में चले जाइए। जैसे पिछले वाले केस में था सेम वही है कि इस आर्टिकल ने रिडायरेक्ट कहाँ कर दिया, 342 ए में भेज दिया कि वहाँ पे जाके देख लीजिए जा करके कि क्या जातियाँ आई हैं। और ये जो आर्टिकल नंबर 366 क्लास 26 और सब क्लास सी, ये किस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के द्वारा ऐड किया गया था, तो इसको भी ऐड किया गया था 102 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2018 के अनुसार। ठीक है, तो यहाँ पे जो है मैंने OBC रिलेटेड सारे आपको जो आर्टिकल्स थे, जो भी कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस थे, संवैधानिक प्रावधान थे, मैंने आपको सारे समझा दिए। अब आगे मैं बात करता हूँ जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैंने आपसे कहा था कि आर्टिकल नंबर 340 यानी कि 340 को ज़रा याद रखिएगा, और ये 340 जो है काफ़ी जो है विवादास्पद है और इस पर जो है काफ़ी आयोग हमारे बन चुके हैं। उस पर अगर बात ना की तो इस वीडियो का जो है कोई उद्देश्य बनता नहीं है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है पार्ट अब जो मैं आपसे डिस्कस करने जा रहा हूँ। यहाँ पे मैं बात करूँगा सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में तमाम तरीके के आयोगों के द्वारा दिए गए सजेशंस और उनके द्वारा दिए गए केस के निर्णय, जजमेंट और जितने भी जो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने बातें की, क्या क्या केस थे जिन पे मैं बिल्कुल डिटेल में बात करने वाला हूँ। तो चलिए OBC पे बात कर लेते हैं थोड़ा और डिटेल में। <clears throat> तो जैसा कि मैंने अभी आपको बिल्कुल हाल ही में बताया कि एक आर्टिकल नंबर 340 है और आर्टिकल नंबर 340 बात करता है एक आयोग बनाने की OBC के लिए, जो ये जांच करेगा कि OBC में आखिर चल क्या रहा है, क्या इस पर कोई सजेशन, क्या इस पर कोई मेजर्स लिए जा सकते हैं। तो आर्टिकल नंबर 340 के अनुसार अगर देखा जाए तो पहली जो कमीशन थी, यानी कि फर्स्ट जो कमीशन थी, पहला आयोग जो था वो बनाया गया था 1955 में। मैं आपको बता दूं आर्टिकल नंबर 355, आर्टिकल नंबर सॉरी आर्टिकल नंबर 340 बात करता है एक आयोग बनाने की, और पहली बात जो OBC के लिए आयोग था वो 1955 में बनाया गया था। उस आयोग को जो चेयरमैन थे वो थे काका कालेलकर, और इसको जो है हम काका कालेलकर आयोग भी कहते हैं, मतलब काका कालेलकर कालेलकर कमीशन। और इसने जो है बात की थी। सबसे पहले जो है आयोग ने जो है अपने जो है कुछ सजेशन दिए थे और अपनी रिपोर्ट सबमिट की थी। ये काका कालेलकर आयोग कहा जाता है, लेकिन इसने कुछ साफ बातें की नहीं। उसके बाद जो है अगर मैं आपको बताऊं <coughs> तो दूसरा जो दूसरा आयोग बनाया गया वो बनाया गया 1979 में मोरारजी देसाई की सरकार में, और इस आयोग का नाम था, इसने कुछ ढंग, ढंग का काम किया और इसका जो चेयरमैन थे वो थे बीपी मंडल, और बीपी मंडल इनका नाम था, इसलिए इसको कहा जाता है mandal commission, यानी कि मंडल आयोग। इसने ज़रा बेहतरीन काम किया। वो काम क्या था, इसने कहा कि हम जो है, इसने देखिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं इसके पूरे बैकग्राउंड को कि बीपी मंडल ने एक रिपोर्ट पब्लिश की। बीपी मंडल ने कहा कि हमारे देश में जो OBC कैटेगरी है, जो SC कैटेगरी है, वो ST कैटेगरी है, इसमें जो रिजर्वेशन होना चाहिए वो इस परसेंट में होना चाहिए। अब जब ये चीज़ आप समझोगे तब आप पता लगा पाओगे कि रिजर्वेशन आखिर मिलता कैसे है। तो 27% इसने कहा कि 27% रिजर्वेशन मिलना चाहिए OBC को, SC को मिलना चाहिए 15%, SC को मिलना चाहिए 15% यानी कि 15%, और जो ST कैटेगरी है उसको मिलना चाहिए 7.5%। तो यानी कि टोटल हुआ जाकर साढ़े उनचास परसेंट अप्रॉक्स, सत्ताईस पंद्रह, ठीक है, साढ़े उनचास परसेंट अप्रॉक्स जो है हुआ जा करके। यानी कि जो बीपी mandal commission थी उसने सजेस्ट किया था कि 27% OBC को मिलना चाहिए, SC को 15%, ST को सत्ताईस, पच-, साढ़े सात परसेंट। ये जो है बीपी मंडल की सिफारिश थी। और ये भी बीपी मंडल ने कहा था कि ये 50% से ऊपर नहीं जाना चाहिए, मतलब 50% का जो सीलिंग, सीलिंग, सीलिंग लिमिट है उसको क्रॉस नहीं करना चाहिए। सीलिंग लिमिट का मतलब होता है जो फ्लो-, फ्लोर होता है उसको ऊपर नहीं जाना चाहिए, 50% क्रॉस नहीं करना चाहिए, साढ़े उनचास ही रहना चाहिए भविष्य में। जिसको लेकर के जो है एक केस हो गया। कहाँ पे केस हो गया समझिए जरा बात को, 50% से ऊपर ना जाए। और इन्होंने जिन आंकड़े का निष्कर्ष ही निकाला था, देखिए कोई जनगणना होगी उसी के आधार पर तो आंकड़े निकाले जाएंगे, ऐसे थोड़ा ना कि कुछ भी मुँह से बोल दिए जा करके, तो कुछ आंकड़े भी देना पड़ेगा। तो बीपी मंडल ने कहा था कि मैंने जो स्टडी की है, जो मैंने जो पढ़ा है वो पढ़ा है मैंने 1931 का जो सेंसस हुआ था, यानी कि 1931 का जो सेंसस हुआ था, उस आधार पर मैंने जो है इस आंकड़े को निकाला है। ठीक है, तो ये भी बात आपको पता होनी चाहिए। अब अगर आगे हम बात बढ़ाएं तो आगे आपको पता चलेगा। अब देखिए जो सेकंड जो कमीशन बना था 1979 में बीपी मंडल वाला, मोरारजी देसाई की सरकार तो गिर गई थी, जैसे कि मैंने आपको बताया था पिछले किसी वीडियो में। उसके बाद क्या हुआ था, बीपी सिंह की सरकार आई थी, बीपी सिंह की सरकार आई थी। अब देखिए मैं इसी पे बात करूंगा, इस पर थोड़े जजमेंट आएंगे अभी। तो बीपी सिंह की सरकार जो थी उसने 1990 में, बीपी सिंह की सरकार ने 1990 में इसको इम्प्लीमेंट करने के लिए, बीपी सिंह की सरकार ने इस आयोग को इम्प्लीमेंट करने के लिए जो है मंडल केस एक हो गया। मतलब बीपी सिंह ने जो है इसको इम्प्लीमेंट करना चाहा, लेकिन कोई व्यक्ति जो है वो पहुंच गया कहाँ पे, सुप्रीम कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट में चिल्लाने लगा जा करके कि आप रिजर्वेशन कैसे दे सकते हो, मतलब सबको ही बराबर है, ऐसा कैसे हो सकता है किसी एक जाति विशेष को आप रिजर्वेशन दे दो। तो फिर हुआ एक केस, और उस एक केस को बहुत फेमस केस है जिसका नाम है Indira Sawhney Case. और Indira Sawhney Case जो है, Indira Sawhney Case ये जो है उन्नीस सौ बानवे का है।
उन्नीस सौ बानवे के Indira Sawhney Case में जो है सुप्रीम कोर्ट ने एक जजमेंट दिया। उस जजमेंट को अगर आपको नहीं पता है तो आप ये ज़िंदगी में ना समझ पाओगे कि होता क्या है। उस जजमेंट को जरा समझने की कोशिश कीजिए, मैं आपको समझा देता हूँ। कोर्ट ने कहा कि सबसे पहले मैं रिजेक्ट कर देता हूँ जो रिजर्वेशन की बात आप कर रहे हो, क्या बात कर रहे हो, जो आप टेन परसेंट रिजर्वेशन देने की बात कर रहे हो, किसको? आप जो पुअरर सेक्शन है, मतलब जैसे GENERAL वाले अपना लगे लगाए बैठे थे, कह रहे थे कि हमारे पास पैसा नहीं है, हमारे पास ये नहीं है, वो नहीं है, तो हमें भी कुछ दस परसेंट रिजर्वेशन दे दिया करो, GENERAL वाले कह रहे थे। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने कहा कि GENERAL वालों को हम दस परसेंट रिजर्वेशन बिल्कुल भी ना देंगे। ठीक है। अब देखिए उस समय उन्नीस सौ बानवे में GENERAL वालों के लिए सुप्रीम कोर्ट इंडिया ने ये कहा था कि दस परसेंट रिजर्वेशन हम GENERAL वालों के जो गरीब लोग हैं उनको हम नहीं देंगे। लेकिन अभी अभी जब हाल ही में देखिए ये मामला अपना चेंज कर लेगा, वो भी मैं अभी बताऊंगा अभी आपको। उन्नीस सौ बानवे सुप्रीम कोर्ट का सीधा बयान था कि हम रिजर्वेशन GENERAL वालों को नहीं देंगे जो उसका गरीब सेक्शन है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ाए। आगे सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि बीपी मंडल की जो रिपोर्ट है उससे मैं पूरी तरीके से सहमत हूं और मैं जो हूं डिक्लेयर करता हूं कि सत्ताईस परसेंट OBC को रिजर्वेशन दिया जाएगा। ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने बात कह दी है। लेकिन वो सत्ताईस परसेंट रिजर्वेशन देने की जो बात है वो उसके दो पैमाने होंगे। क्या? कि हम उन जातियों को ही देंगे जो सोशली कमज़ोर हो, मतलब सामाजिक तौर पे बहुत कमज़ोर हो OBC में, और जो एजुकेशनली यानी कि शिक्षा के स्तर पे कमज़ोर हो, एजुकेशनली भी कमज़ोर होनी चाहिए, मतलब शिक्षा पे स्तर पे कमज़ोर होना चाहिए, समाज में भी कमज़ोर होना चाहिए। एक चीज़ सुप्रीम कोर्ट ने सीधा मना किया, क्या? कि आप इकोनॉमिक तौर पे नहीं देखोगे, ये आप ये नहीं कहोगे कि हमारे पास पैसा नहीं तो इसलिए हमको रिजर्वेशन दे दो। इकोनॉमिक रिजर्वेशन आप नहीं दे सकते हो OBC में किसी को भी। यानी कि यदि आपकी आय, यदि आपकी इनकम आठ लाख रुपए से ज़्यादा है, कितनी? आठ लाख रुपए, एट लाख रुपया से अगर आपकी इनकम ज़्यादा है तो आपको OBC का जो फ़ायदा है वो आपको नहीं मिलेगा बिल्कुल भी। यानी कि आपकी इनकम एट लाख रुपया हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली के अनुसार, अगर आप थोड़ा सा भी पता हो अगर आपको, तो एक फैमिली में जो है अगर आपकी आठ लाख रुपया से ज़्यादा इनकम पता ज़्यादा होगी तो आपको नहीं मिलेगा। आप कहोगे सर आठ लाख रुपए नहीं कहा था, कुछ और कहा था, तो मैं आपको बता दूं उस समय के अनुसार पैसे कम लगाए थे, बट अभी का मैं करंट का ताज़ा एकदम हाल आपको बता रहा हूं कि अभी आठ लाख रुपए है, इतना रट्टा मान लो। अब जो है अगर बात की जाए, सुप्रीम कोर्ट ने एक बहुत बढ़िया यहाँ पे कॉन्सेप्ट दिया, वो कॉन्सेप्ट दिया क्रीमी लेयर का। क्रीमी लेयर ये क्या होती है जातियों में क्रीमी लेयर? हो सकता है आपने भी पहली बार ये नाम सुना हो क्रीमी लेयर। ये क्रीमी लेयर क्या होती है? तो क्रीमी लेयर का मतलब ये है, ये क्रीमी लेयर में ही सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि जिन OBC कैटेगरी में, जिन OBC कैटेगरी में जो जातियां आठ लाख रुपया से ज़्यादा कमाती हैं तो वो तो OBC में बहुत धनधान्य है, उनको क्या रिजर्वेशन की जरूरत है। जैसे मान लीजिए आपने कभी देखा होगा कि कुछ निचली जाति के लोग बहुत अमीर होते हैं तो उनको रिजर्वेशन देने की क्या जरूरत है।
मतलब रिजर्वेशन उसको मिलना चाहिए जो वाकई में उसका हकदार हो। जैसे मान लीजिए कोई कोई बिल्कुल नीची जाति का होता है, बट उसका फिर भी फिर भी जो है इतना आलीशान मकान वगैरह सब कुछ बना होता है, सब कुछ होता है, उसके पास गाड़ी सब है, तो उसको रिजर्वेशन की क्या ज़रूरत है। सुप्रीम कोर्ट ने इन्हीं जो ऊंची जातियां हैं निचली जातियों में, समझिए मतलब नीची जातियों में भी कुछ अमीर लोग होते हैं, उनको रिजर्वेशन का फायदा नहीं मिलना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने उन लोगों को नाम दिया क्रीमी लेयर कि आप क्रीमी लेयर के हो और आपकी इनकम जो है वो आठ लाख रुपया से ज़्यादा है, तो आपको रिजर्वेशन की कोई ज़रूरत नहीं है, इनको निकाल करके बाहर करो। OBC में आते हो चाहे ना आते हो, मतलब OBC में अगर आता भी है तो इनको जो है रिजर्वेशन का फ़ायदा नहीं मिलना चाहिए, ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा। ठीक है, आगे बढ़ाइए। तो आगे सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि रिजर्वेशन सिर्फ इनिशियल अपॉइंटमेंट में मिलना चाहिए। अब इसका मतलब क्या हुआ? मतलब ये है कि कुछ लोग ये कहते हैं कि रिजर्वेशन तो सब में दो, जैसे रिजर्वेशन का जैसे मान लीजिए मैं मान लो कोई अधिकारी बन गया तो उसका प्रमोशन करने के लिए रिजर्वेशन थोड़ी ना है कि आप चाहो कि रिजर्वेशन हमें इसमें भी मिलना चाहिए कि आज दरोगा हो, कल एसआई हो, परसों एसपी हो, डीएसपी हो, इसमें रिजर्वेशन थोड़ी ना मिलेगा। रिजर्वेशन आपको सिर्फ इनिशियल अपॉइंटमेंट में मिलेगा। मतलब आप दरोगा बन गए बस ठीक है, इसके बाद ढंग का काम करोगे तो तो प्रमोशन होगा। आप ये कह दो कि मैं नीची जाति से आता हूँ इसलिए आप मेरा प्रमोशन कर दो, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। ये किसने कहा? सुप्रीम कोर्ट ने। मतलब प्रमोशन आपका जो है वो रिजर्वेशन के बेस पे नहीं होगा। सही बात कही, लेकिन सरकार ने इसको एक्सेप्ट नहीं किया और सरकार ने एक नया कानून बना दिया, 77 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1955 नहीं 1995। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने जो है वो सतहत्तरवां संविधान संशोधन नहीं सॉरी सरकार ने जो है वो सतहत्तरवां संविधान संशोधन कर डाला, यानी कि 77 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1995 के तहत सरकार ने कहा कि हम सुप्रीम कोर्ट की इस बात को डिनाई करते हैं और इससे नहीं मानते हैं, और सरकार ने जो है सुप्रीम कोर्ट का फैसला बदल दिया कि हम प्रमोशन में भी रिजर्वेशन को जो है एक वैल्यू देंगे, ये सरकार ने कहा। अब आप कहोगे कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया तो कमज़ोर हो गई, मतलब उसके जजमेंट की कोई बात ही नहीं रही, तो ऐसा नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया चाहती तो इसको भी बदल सकती थी, बट उसने बदला नहीं। अभी मैं आपको बताऊंगा आगे क्या हुआ। आ, अब ये जो है, हाँ ये आप समझ लीजिए कि प्रमोशन में भी जो है, प्रमोशन में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि प्रमोशन में मत दीजिए रिजर्वेशन, और सरकार ने प्रमोशन में रिजर्वेशन दे दिया। किसके अनुसार? 77 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1955 के अनुसार संशोधन कर डाला और एक नया आर्टिकल जोड़ दिया हमारे भारतीय संविधान में, जिसका नाम था आर्टिकल नंबर 16 क्लाज 4A। इसको जरा ध्यान से सुनिए, आर्टिकल नंबर 16 क्लाज 4A। इसमें कहा गया है सरकार के द्वारा कि हम जो है प्रमोशन में भी रिजर्वेशन देंगे, तो ये जो है सरकार ने कर डाला। चलिए मुद्दा आगे बढ़ाइए। अब जो है सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आप जो है जो रिजर्वेशन दोगे, रिजर्वेशन टोटल जोड़ जाड़ के जितना भी आपको रिजर्वेशन देना हो दे लीजिए, लेकिन 50% से ऊपर रिजर्वेशन नहीं जाना चाहिए। ये नहीं कि 100 पद निकले, 100 में सब सारे पद रिजर्वेशन ही है, फिर उसमें लड़ेगा कौन, मतलब किसी को मौके नहीं मिलेगा, सब रिजर्वेशन वाले मान ले जाएंगे। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आप गठजोड़ करके जो कर लीजिए, बट 50% से ऊपर रिजर्वेशन आप नहीं दे सकते हो। तो ये जो है बात आपको पता होनी चाहिए। फिर सुप्रीम कोर्ट ने एक और बात कही, क्या बात कही, वो बात ये कही कि जब तक बहुत ज़रूरी ना हो तब तक ये 50% लिमिट ना बढ़े तो ही अच्छा है। फिर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आप कैरी फॉरवर्ड रूल को जो है अप्लाई कीजिए, नहीं कैरी फॉरवर्ड कैरी फॉरवर्ड नहीं अप्लाई कर सकते हो। मतलब इसका मतलब क्या हुआ, carry forward rule, carry forward rule का मतलब होता है कि जैसे मान लीजिए इस बार भर्ती निकली और SC कैटेगरी से जितने व्यक्ति आने चाहिए थे, SC कैटेगरी से रिजर्वेशन के अंतर्गत जितने व्यक्तियों की भर्ती होनी चाहिए थी, मान लो खुदा ना खास्ता उतने अंक आए नहीं और उतने बच्चे भर्ती हो नहीं पाई, तो सरकार ने कहा क्या उनको अगली साल हम रिजर्वेशन दे सकते हैं? तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा नहीं, आप रिजर्वेशन सिर्फ उसी साल में दोगे, अगर भर्ती में बच्चे नंबर ला पा रहे तो ठीक है, अगर नहीं ला पा रहे हैं तो आप ये नहीं कर सकते हो कि इस साल के बच्चों को आप एक्स्ट्रा रिजर्वेशन और बढ़ा दो अगले साल, ऐसा नहीं कर सकते हो। यानी कि कैरी फॉरवर्ड रूल आप अप्लाई नहीं कर सकते हो, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने कहा, लेकिन सरकार नहीं मानी और सरकार ने फिर जो है इसको एक संविधान संशोधन कर डाला और सरकार ने एक नया आर्टिकल जोड़ डाला जिसका नाम था आर्टिकल नंबर 16, आर्टिकल नंबर 16 क्लाज 4B, जिसमें जो है ये जो है ओवरराइड इसको कर दिया जो जजमेंट दिया था सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने। यानी कि कैरी फॉरवर्ड रूल जो है वो सरकार अप्लाई कर सकती है, यानी कि इस बार अगर भर्ती में सारे बच्चे ना आ पाए किसी एक विशेष सोशल ग्रुप से तो उसको अगले साल कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं। तो ये था Indira Sawhney Case 1992 का, Indira Sawhney versus Union of India case case जिसका मैंने जजमेंट आपको बहुत डिटेल में बहुत कायदे में समझा दिया। अगला बात कर लेते हैं, ये पहला केस था। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया जो है वो एकदम जो है उसका दिमाग बना गया कि ये सब क्या कर रही है सरकार, हमने जो जजमेंट दिया उसकी कोई वैल्यू नहीं हुई। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने के पास, देखिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया इंतजार में बैठी थी कि एक हमारे पास केस फिर कोई आए, तो गलती से केस आ भी गया जिसका नाम था M Nagraj Case. ये नागराज केस था और इस नागराज केस में सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया जो है वो सरकार को एक जो है जजमेंट दे देगी। और ये केस कब का है, ये है 2006 का केस। 2006 के केस में सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने कहा कि चलिए आप जो प्रमोशन वमोशन आपको करना हो वो कर लीजिए, जो भी आपने संशोधन किए हैं मैं उनको वैलिड करती हूँ। मतलब सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया कह रही है कि आपने संविधान संशोधन करके जो आर्टिकल नंबर 16 4 clause four B, article number 16 clause four A जो आपने जोड़े हैं हमारे जजमेंट को ना मान करके, उसको मैं वैलिड मानता हूँ और जो है ये सही है, ठीक कर लिया तो कर लिया। लेकिन एक बात जरा याद रखना कि आर्टिकल नंबर 335 को भी इसने सही ठहराया था सुप्रीम कोर्ट ने, ये भी मैं आपको बता दूं। इसने कहा कि प्रमोशन वमोशन जो भी आपको देना है, प्रमोशन वमोशन जो भी आपको देना है वो आप दीजिए, लेकिन एक बात याद रखिएगा कि एडमिनिस्ट्रेशन में कोई कमी ना आए, एडमिनिस्ट्रेशन में कोई भी जो है खराबी ना आए, मतलब जो एफिशिएंसी है, जैसे ये नहीं कि आपने कोई भी कूड़ा कबाड़ सब भर लिया उसमें और पता चला सब एक तरीके से करप्ट व्यक्ति सब भर लिए गए और उसमें जो है एडमिनिस्ट्रेशन चला ही नहीं पा रहे हैं, संभालने की उनके पास ताकत ही नहीं है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, मतलब कोई खराबी नहीं आनी चाहिए एडमिनिस्ट्रेशन में, ये याद रखना। दूसरी बात ये भी कही कि हमें ज़रा डेटा चाहिए कि आपने किस आधार पे, जैसे मान लो अपने फूफा भतीजा सबको जो है भर लिए अपने उसमें नौकरियों में और हमें पता ही नहीं है, ऐसा तो नहीं कहीं अपने परिवार वालों को ही प्रमोशन मत दिए पड़े हो, तो किस आधार पे आपने प्रमोशन दिया उसका भी कारण हमें बताइए। क्या आपके पास कोई डेटा था, क्या आपके पास कोई सबूत था कि इसने इसमें जो है इनका रिप्रेजेंटेशन नहीं है, तो उसका डेटा जरा हमें दीजिए आकर के। यानी कि आपको एक डेटा कलेक्ट करना पड़ेगा यदि आपको प्रमोशन देना है। तो सरकार जो है अब सदमे में आ गई कि अब जो है कहाँ से डेटा लाया जाए, अब तो हम प्रमोशन भी नहीं दे सकते हैं। तो ये M Nagraj Case था, हालांकि इस पर बहुत लंबा चौड़ा बवाल मचा और बवाल मचा तो सुप्रीम कोर्ट थोड़ा जो है फिर हल्का पड़ा और फिर एक केस हुआ 2018 में, समझिए बात को। तो हम देखिए आपको बहुत कायदे में समझा रहे हैं, बहुत फायदे में समझा रहे हैं। 1992 का Indira Sawhney Case मैंने आपको बताया, फिर मैंने M Nagraj Case बताया 2006 का, और अब मैं आपको बताने वाला हूँ एक तीसरा केस, एक तीसरा केस जो केस है Jarnail Singh versus Lakshmi Narayan Gupta case. Jarnail Singh, Jarnail Singh versus Lakshmi Narayan Gupta case, LNG case. और ये केस कब का है? ये केस है, ये केस है 2018 का, ये केस है 2018 का, जिसको जो है लीड किया था ऑनरेबल सीजीआई यानी कि chief justice of India Deepak Mishra ने। और इन्होंने जो है कहा, अपने पुराने जजमेंट को बदल दिया और इन्होंने कहा कि प्रमोशन देने के लिए कोई भी डेटा की ज़रूरत नहीं है। हाँ, इन्होंने जो M Nagraj Case में जजमेंट दिया था उसको अपने खुद ही बदल दिया, कहा कि प्रमोशन वमोशन में जो है डेटा एटा देने की ज़रूरत नहीं है। तो ये दीपक मिश्रा जो सीजीआई थे उस समय के, उन्होंने जजमेंट दिया किसमें, Jarnail Singh versus Lakshmi Narayan case, जो बिल्कुल अपोजिट था किसका, M Nagraj Case का, क्योंकि इस पर बवाल मचा था इसलिए। वहीं पे बात की जाए अगला एक और केस हुआ, एक और केस कौन सा हुआ तो समझिए। देखिए मैं सारी चीज़ें जो है research करके बहुत बढ़िया से लाता हूँ, एक एक चीज़ को डिटेल में समझाता हूँ, ऐसा वीडियो मैं गारंटी देता हूँ कहीं है ही नहीं, इसलिए मैं बना रहा हूँ। तो यदि वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो अभी लाइक ठोक दीजिए। और अगला देखिए जो केस था उसका नाम था state of Punjab, state of state of Punjab, state of Punjab versus Devinder Singh, Devinder Singh 2020 का केस। इसमें क्या था, इसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने कहा कि आप जो है जो क्रीमी लेयर का कॉन्सेप्ट हमने Indira Sawhney Case में दिया था, जो क्रीमी क्रीमी लेयर का कॉन्सेप्ट Indira Sawhney Case में हमने OBC जाति के लिए दिया था, OBC कैटेगरी के लिए दिया था, वो क्रीमी लेयर का कॉन्सेप्ट अब अब SC कैटेगरी में भी लगेगा।
हाँ, मतलब अभी तक SC कैटेगरी में नहीं लगता था कि SC में भी कोई अमीर हो सकता है, ऐसा पहली बार कब माना गया? 2020 में माना गया। कहा कि अब सब कैटेगराइजेशन यानी कि एक जातियों के अंदर भी उपजाति निकलेगी और जिसकी इनकम अच्छी खासी है SC में उसको बाहर करो रिजर्वेशन कैटेगरी से। ये सुप्रीम कोर्ट ने अपना ये अपना जो जजमेंट है वो कब दिया? वो दिया गया state of Punjab versus Devinder Singh के केस में 2020 के। अगला अगर केस की बात की जाए, अगला जो केस, सॉरी अब केस ऐसे कुछ नहीं है, अगला जो आ, आ, तो मैं आयोग की बात कर लेता हूँ। आयोग कहाँ गए? आयोग ये थे, मैंने आपके दो आयोग की बात की। दूसरा आयोग था वो काफ़ी जो है, उसके बाद मैंने केसों की बात की। तो पहला आयोग था 1955 का कालेलकर कमीशन, दूसरा आयोग बना उन्नीस सौ उन्यासी में बीबी mandal commission, और तीसरा आयोग बना 2017 में। 2017 में, अब हम 2017 पे आ चुके हैं। 2017 में आयोग बना जिसका नाम था rohini commission. ये रोहिणी जो थी, ये रोहिणी जो है ये हाई कोर्ट जो दिल्ली दिल्ली हाई कोर्ट है उसकी चीफ जस्टिस रह चुकी हैं। और ये rohini commission बना, रोहिणी आयोग बना, किसके लिए बना? ये इसके लिए बना, और ये 2023 तक शायद रहेगा, जहाँ तक आ, मुझे याद है ये 2023 तक रहेगा, उसको स्टैंड कर दिया गया था। और इसने जो है ये किस चीज़ पे सजेशन देने के लिए बना है, ये इस बात पे विचार कर रहा है कि क्या सब कैटेगराइजेशन OBC में, OBC में जो सब कैटेगराइजेशन है वो किस आधार पे होना चाहिए। क्या उसका सिर्फ इकोनॉमिकल एस्पेक्ट ही होना चाहिए कि 8 लाख रुपया बस देख लो बस, क्योंकि सब लोग फर्जी भर देते हैं कि हमारी इनकम इतनी है नहीं और सब रिजर्वेशन का फायदा ले लेते हैं। इसके लिए क्या कुछ ऐसे क्राइटेरिया बनाई जाए जिससे OBC जाति के अंतर्गत जो सब कैटेगराइजेशन है, जो क्रीमी लेयर है, उसको कायदे से बाहर निकाल करके लाया जा सके। तो इसके लिए rohini commission बनी है, जो अपनी रिपोर्ट जब भी देगी हम आपको अपडेट कर देंगे। तो ये rohini commission 2017 में बनी थी। तो अब मैंने जो है लगभग लगभग वन आवर होने जा रहे हैं, एक घंटा होने जा रहा है, मैंने जो है आपको आ, सबसे पहले SC एंड ST से रिलेटेड जितने भी कानूनी प्रावधान थे मैंने आपको सारे बता दिए। अदर बैकवर्ड कास्ट यानी कि OBC रिलेटेड जितने भी कानून कायदे थे वो मैंने सारा सारे आपको बता दिए। अब एक फाइनल बात मैं कर लेता हूं, जो बात है Indira Sawhney Case की, और इसके बाद वीडियो खत्म हो जाएगा। Indira Sawhney Case में मैं आपको फिर याद दिलाना चाहता हूं, Indira Sawhney Case में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि GENERAL कैटेगरी के 10% लोगों को, जो GENERAL कैटेगरी में 10% गरीब लोग आते हैं उनको रिजर्वेशन नहीं देंगे, Indira Sawhney Case में कहा था। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने अपने निर्णय को बदल दिया। अब उस पर बात करते हैं और एक नई कैटेगरी ला दी जिसको कहते हैं EWS। ये क्या होता है EWS, जरा इसको भी समझ लेते हैं हिंदी में। तो EWS जो है, अब देखिए मैंने ये सब खत्म कर दिया है, अब हमारा बात होगा EWS पे। Indira Sawhney Case में इसको रिजेक्ट कर दिया गया था ये कह करके कि हम GENERAL की जो वीकर कैटेगरी है उसको ये नहीं देंगे, लेकिन बाद में जो है ये अभी हाल में अगर देखा जाए तो सुप्रीम कोर्ट इस पर मान गया है और इस पर तैयार हो चुका है और कहा है कि जो GENERAL कैटेगरी है उसके जो वीकर सेक्शन है, जो GENERAL कैटेगरी में कुछ कमज़ोर, सारे थोड़ा ना GENERAL वाले अमीर होते हैं, लेकिन कुछ लोग गरीब भी होते हैं, तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जो उसमें कमज़ोर लोग हैं उनको भी 10% रिजर्वेशन दे दो। चलो, तो दे दे, देने की जब बात हुई तो एक नई कैटेगरी और बनी जिसका नाम है EWS। इसका मतलब का मतलब का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन। और ये जजमेंट क्या, कहाँ से आया, कैसे आया, तो ये भी समझ लीजिए। दरअसल एक केस था, केस ही से देखो आता है सब कुछ, याद रखिएगा, क्योंकि केस नहीं होगा तो जजमेंट कहाँ से आएगा, सवाल ही नहीं उठता जजमेंट का। तो केस था जनहित अभियान, जनहित अभियान versus union of India case 2013। मतलब सरकार के खिलाफ केस किया गया था, Janhit Abhiyan versus union of India case. इसमें जो है आप इसके पीछे थोड़ी पॉलिटिक्स, राजनीति को भी समझिए। राजनीति इसके पीछे ये है कि GENERAL वालों को भी थोड़ा खुश किया जाए तो कुछ वोट बैंक और बढ़ेगी। तो आप जरा समझिए, यहाँ पे जब 2013 में एक केस किया गया तो केस किसके खिलाफ होगा? ये केस था कांग्रेस की सरकार के खिलाफ, मनमोहन सिंह की सरकार के खिलाफ। लेकिन उसके बाद आई मोदी गवर्नमेंट, तो GENERAL कैटेगरी में कुछ लोगों को खुश करना है। इसको खुश करने के लिए जो है ये केस में जो है, जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया था उसने GENERAL कैटेगरी के जो गरीब लोग थे, गरीब लोगों का मतलब क्या है? गरीब लोगों का मतलब है जिनकी इनकम, फिर वही पैमाना ले लो, जिनकी इनकम 8 लाख रुपया से कम है GENERAL में, उनको जो है ये EWS का फ़ायदा मिलेगा। और इनको आरक्षण दिया कितना गया ये तो पहले समझ ही लो, 10% दिया गया, 10%। और मैं आपको बता दूं इसका फ़ायदा वो भी लोग उठा सकते हैं जो SC कैटेगरी से नहीं आते हैं, जो ST कैटेगरी से नहीं आते हैं, जो OBC कैटेगरी से नहीं आते हैं, ठीक है, ये इनसे नहीं आते हैं, ये बात याद रखिएगा। हाँ, यानी कि GENERAL का गरीब व्यक्ति होना चाहिए, या फिर जिसने अभी कोई भी फ़ायदा नहीं लिया है वो EWS का भी फ़ायदा ले सकता है अगर उसकी एक 8 लाख वाला क्राइटेरिया सेटिस्फाई होता है, बट वो SC ST OBC category का नहीं होना चाहिए, बात हिंदी में समझ लो। अब मैं आपको बता दूं कि 10% जो रिजर्वेशन है ये मिलेगा कहाँ पे, तो ये मिलेगा एजुकेशन में, शिक्षा में मिलेगा, एडमिशन एडमिशन में, और ये आपको मिलेगा सेंट्रल गवर्नमेंट की जितनी, सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट की जो जॉबें होती हैं, सेंट्रल जॉब्स जितनी भी होती हैं, तो उसमें भी जो है आपको मिल जाएगा, यानी कि सेंट्रल जॉब्स में जो है आपको रिजर्वेशन मिल जाएगा। और 8 लाख रुपया इसका ये निर्धारण किया गया। क्या सिर्फ 8 लाख रुपया ही देख करके इसमें EWS का आपको सर्टिफिकेट थमा दिया जाता है? तो ऐसा नहीं है, सिर्फ 8 लाख रुपया ही इसका क्राइटेरिया नहीं है, और भी इसमें थोड़े क्राइटेरिया हैं, वो भी आप ज़रा समझ लीजिए। आपका जो रेजिडेंशियल फ्लैट है, यानी कि जो आपका निवास है, स्थान है, वो एक हज़ार एक हज़ार स्क्वायर फुट से कम होना चाहिए। दूसरा इसका कैटेगरी, दूसरा इसका जो कंडीशन है वो ये है कि आपकी जो भूमि है, आपका जो खेत है, वो 5 एकड़ से कम होना चाहिए। तीसरा जो इसका कंडीशन है वो ये कह रहा है कि आपका जो रेजिडेंशियल प्लाट है म्युनिसिपल कॉरपोरेशन में वो 100 स्क्वायर यार्ड से कम होना चाहिए। फिर आपका अगर म्युनिसिपल एरिया से अगर बाहर आता है तो वो जो प्लाट है आपका वो 200 स्क्वायर यार्ड से कम होना चाहिए। तो इसकी 4 शर्तें हैं, अगर उसका आप पालन करते हो और अगर आप SC और ST और OBC कैटेगरीज नहीं आते हो और आपकी इनकम 8 लाख रुपया से कम है तो आप धूमधाम से EWS का फ़ायदा उठा सकते हो। अब इसके बारे में जो है कुछ ज़्यादा कानून वानून है नहीं, और जो ये था, मैंने आपको जितना भी EWS के बारे में बताना था बता दिया। दो कानून है, उसको ज़रा समझ लीजिए, उसके बाद जो है वीडियो को ख़त्म द एंड करते हैं। तो इसका दो, दो ही है, एक है आर्टिकल नंबर 15 क्लास 6 A and article number 15 clause 6 B. ये कहता है कि एडमिशन एजुकेशन इंस्टीट्यूट में हम एक विशेष सीटें आरक्षित करेंगे EWS कैटेगरी को, यानी कि एजु-, एजुकेशन में जो है educational इंस्टीट्यूट होते हैं उसमें एडमिशन के लिए जो है एडमिशन के लिए जो है इनको हम विशेष तरजीह देंगे, उनके लिए सीटों का एलोकेशन किया जा सकता है EWS वाली को। बट हम उन स्कूलों में हम रिजर्वेशन नहीं दे सकते हैं जो माइनॉरिटी के स्कूल होते हैं, जो आर्टिकल नंबर 30 क्लास 1 में स्पेसिफाई जिनको किया गया है, उनको छोड़ करके बाकी चाहे जो कोई भी स्कूल हो, एडेड हो अनएडेड हो, किसी प्रकार का स्कूल हो, सब में EWS को कुछ ना कुछ दिया जाएगा। इसके लिए कोई भी जो है चैलेंज आप नहीं कर सकते हो कि ऐसा क्यों कर रहे हो, ठीक है। चलिए अगला मुद्दा आते हैं। अगला आर्टिकल है आर्टिकल नंबर 16 क्लास 6। आर्टिकल नंबर 16 क्लास 6 कह, 6 कहता है कि कुछ सरकारी जो पोस्टें होती हैं, जो नौकरियां निकलती हैं, उसमें भी जो, उसमें भी जो है EWS कैटेगरी का जो रिप्रेजेंटेशन है वो होना चाहिए। तो बस इतना ही था जो था। तो मैंने आपको जो है इस वीडियो में मैंने आपको बताया S C and S T category के बारे में, सारे संवैधानिक जितने भी आ, बवाल हुए उन सब के बारे में बताया। OBC के बारे में मैंने सारे आपको केसेस लेकर के सब कुछ बताया, EWS के बारे में बताया। तो ये कंप्लीट वीडियो था, जिसके बाद जो है अब कुछ भी नहीं बचा है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो देख पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, और अगर आपका कोई नया टॉपिक हो तो उसको भी जो है आप वीडियो के नीचे comment कर दें। धन्यवाद।